हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर आज सुबह की बारह बड़ी खबरें, बारह बड़ी अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूँ। आज है सोलह दिसंबर। सोलह दिसंबर की ये बड़ी अपडेट्स यहाँ पर रहने वाली हैं। तो जैसे कि आप थंबनेल के ऊपर देख ही रहे हो, पूरी जानकारी आपको दोस्तों वीडियो में दिख जाएगी। इसके अलावा और भी आपको जो है अपडेट्स देखने को मिलेंगी इस वीडियो में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहली अपडेट से। ये रही झटका, पंद्रह दिन में सौ रुपये महंगा हुआ घरेलू गैस सिलेंडर। तो बिहार और हैरंगा हैदराबाद के चुनाव समाप्त होते ही गैस कंपनियों ने उपभोक्ताओं को बड़ा झटका दे दिया है। पंद्रह दिन में घरेलू गैस सिलेंडर के दाम सौ रुपये बढ़ गए। पहले दो दिसंबर और फिर पंद्रह दिसंबर को पचास पचास रुपये की बढ़ोतरी जो है की गई है। अब उपभोक्ताओं को घरेलू गैस सिलेंडर सात सौ इक्यानवे रुपये में मिलेगा, जबकि सब्सिडी की राशि अभी स्पष्ट नहीं है। और व्यावसायिक गैस सिलेंडर के दाम भी पैंतीस रुपये बढ़ा बढ़ने के साथ अब जो है चौदह सौ उनतालीस रुपये में सिलेंडर मिलेगा। अब जो है उपभोक्ताओं को होम डिलीवरी सहित सात सौ बानवे रुपये चुकाने होंगे, सात सौ इक्यानवे पॉइंट पचास रुपये बानवे रुपये चुकाने होंगे। और स्थानीय गैस एजेंसियों के प्रतिनिधियों का कहना है कि राष्ट्रीय स्तर पर ही दाम में बढ़ोतरी हुई है। इकतीस तक प्याज का भंडारण करने की सीमा तय। तो केंद्र सरकार ने निर्देश केंद्र सरकार के निर्देश पर जो है प्रदेश सरकार ने प्याज के भंडारण की सीमा तय कर दी है। और अभी जो है अधिसूचना के अनुसार थोक विक्रेता को 25 मीट्रिक टन और फुटकर विक्रेता को 2 मीट्रिक टन तक प्याज को एक बार बेचने, परिवहन करने और वितरित वितरित या इस्तेमाल करने को लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पर इम्पोर्टेंट अपडेट है। और चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो ये रही, हिमाचल में आज आए चार सौ पैंतीस कोरोना के नए केस। मंडी में आज फिर सबसे अधिक एक सौ बीस, शिमला में पचानवे, कांगड़ा में तिरसठ, सोलन में उनतालीस केस। आज ग्यारह लोगों ने तोड़ा दम। मृतकों की संख्या हुई आठ सौ चौबीस, कुल संक्रमितों की संख्या हुई पचास हज़ार एक सौ छियानवे। सक्रिय मामले यानी कि एक्टिव केसेस जो है अब हो चुके हैं छः हज़ार सात सौ बानवे और आज जो है पाँच सौ छिहत्तर हुए ठीक। अब तक बयालीस हज़ार पाँच सौ इकतीस मरीज हुए ठीक। दोस्तों इसके अलावा ये अपडेट्स दिन में तीन बार आती हैं कोरोना की, आप मेरे Telegram चैनल के ऊपर देख सकते हो। इसके अलावा जो कोई भी मैं नोटिफिकेशन या पीडीएफ अपलोड करता हूं वो भी आपको मेरे Telegram चैनल के ऊपर आराम से मिल जाएगा। तो Telegram चैनल का नाम है Bharat updates. वहाँ पर अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए होता है कोई भी जो मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ तो वो आपको मैं वहीं पर प्रोवाइड करवा दूँगा Telegram के ऊपर, तो वहाँ पर आप चेक कर लीजिएगा रोज़, ठीक है, विजिट कर लीजिएगा Telegram के ऊपर। और अभी अगर अभी तक आपने ट्विटर के ऊपर फॉलो नहीं है किया है तो ट्विटर के ऊपर भी फॉलो आप मुझे कर सकते हो। इसके अलावा दूसरा चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दूसरा चैनल भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। मेरा ब्लॉग वाला चैनल ऊपर आई कार्ड में आपको लिंक दे दूंगा, ठीक है। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट अपडेट। ये रही, हिमाचल प्रदेश में बनी छः दवाओं के सैंपल फेल। हिमाचल प्रदेश के फार्मा उद्योगों की आधा दर्जन समेत देश भर की चौदह दवाइयाँ नवंबर के ड्रग अलर्ट में मानकों पर खरा नहीं उतरी हैं।
दवा नियंत्रक नवनीत मरवाह ने सभी दवा उत्पादकों को नोटिस जारी कर बाजार से स्टॉक वापस लेने को कहा है। तो बद्दी के भुंड स्थित Messrs Medipol pharmaceutical India company की फिनाइरमाइन मलिएट टैबलेट, तो ये कुछ यहाँ पे बहुत सारी टैबलेट्स हैं, तो इन सभी के जो है सैंपल फेल यहाँ पे निकले हैं। एलर्जी, बुखार, मल्टी विटामिन, बीपी की दवा, हैंड सैनिटाइज़र के सैंपल मानकों पर खरे नहीं। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पर अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। चलिए तो फर्जी तरीके से ग्यारह हज़ार तीन सौ अठासी ने हड़प ली किसान सम्मान निधि, होगी कार्रवाई। तो अतिरिक्त मुख्य सचिव राजस्व ने सभी उपायुक्तों को लिखा पत्र, वसूली करने के दिए आदेश। तो प्रदेश में फर्जी तरीके से ग्यारह हज़ार तीन सौ अट्ठासी आयकर दाताओं ने भी किसान सम्मान निधि योजना का लाभ ले लिया। इन्हें जो है इतने रुपए का भुगतान जो है किया गया है, ठीक है। और मामले के खुलासे के बाद जो है ऐसे लोगों से वसूली के आदेश जारी किए गए हैं। इन पर कानूनी कार्रवाई करने को भी कहा गया है। इस संबंध में अतिरिक्त मुख्य सचिव राजस्व ने सभी उपायुक्तों को पत्र भी लिखा है। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और किस जिले में कितने अपात्रों ने लिया लाभ, तो बिलासपुर में एक हज़ार बारह, चंबा में तीन सौ इक्यानवे, हमीरपुर में नौ सौ पंद्रह, कांगड़ा में चौबीस सौ नौ, किन्नौर में इक्यावन, कुल्लू में सात सौ तिरपन, लाहौल स्पीति में तैंतीस, मंडी में अठारह सौ निन्यानवे, हिमाचल में छः सौ सॉरी शिमला में छः सौ बहत्तर, सिरमौर में पाँच सौ बाईस और सोलन में चौदह सौ अठानवे, ऊना में बारह सौ तिरतालीस ने भाग इसमें जो है लाभ लिया है जो अपात्र थे। तो देख लो दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, निजी स्कूलों के खिलाफ आज फिर होगा शिक्षा निदेशालय का घेराव। तो प्रदेश के निजी स्कूलों की फीस के खिलाफ जो है बुधवार को उच्च शिक्षा निदेशालय का दोबारा से घेराव होगा। छात्र अभिभावक मंच ने ट्यूशन फीस के अलावा अन्य फंड की वसूली पर रोक लगाने की मांग की है। बुधवार के बाद 21, 24 और 28 दिसंबर को भी निदेशालय घेराव का ऐलान किया गया है। मंच ने हाई कोर्ट से भी इस मामले में हस्तक्षेप कर राहत देने की गुहार लगाई है। मंच ने शिक्षा निदेशक को चेताया है कि अगर उन्हें उन्होंने सभी तरह के चार्जेस की वसूली दो हज़ार बीस वर्ष में निजी स्कूलों द्वारा बढ़ाई गई फीस पर रोक न लगाई तो पहले चरण के बाद दूसरे चरण का आंदोलन भी शुरू होगा। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पर अपडेट है। चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। ये रही टीचर ऐप मूल्यांकन में राष्ट्रीय स्तर पर ऊना को पहला स्थान। तो चौदह सौ शिक्षकों को मिले ऑनलाइन प्रमाण पत्र। तो समक्ष शिग्रा शिक्षा में जो है टीचर ऐप के मूल्यांकन में राष्ट्रीय स्तर पर ऊना जिले को अव्वल पाया गया है। अकेले नवंबर 2020 में जिले के 1400 शिक्षकों ने टीचर ऐप से कोर्स पास कर ऑनलाइन प्रमाण पत्र हासिल किए हैं। वहीं अन्य गति गतिविधियों में भी ऊना जिले के शानदार प्रदर्शन को देख करते हुए राज्य स्तर पर प्रथम स्थान हासिल किया है। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पर अपडेट है। हर माह में टीचर ऐप में आता है नया कंटेंट। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं।
दोस्तों निजी स्कूलों को फिर ट्यूशन फीस ही लेने के निर्देश। शिक्षा मंत्री ने निदेशालय और उपायुक्त शिमला को अवहेलना करने वालों पर कार्रवाई करने के दिए निर्देश। तो निजी स्कूलों के सभी फंडों समेत ट्यूशन फीस वसूलने के मामले में अभिभावकों के लिए राहत की बात है। शिक्षा मंत्री गोविंद ठाकुर ने जो है सभी निजी स्कूलों को अब फिर से सिर्फ ट्यूशन फीस लेने के ही निर्देश दिए हैं। मंत्री ने निदेशालय और उपायुक्त शिमला को भी यह सुनिश्चित करने के लिए व्यवस्था करने के लिए निर्देश दिए हैं। आंदोलन अवहेलना करने वालों पर कार्रवाई के लिए भी कहा गया है। हालांकि जिन स्कूलों में सारी फीस वसूल ली है वह रिफंड होगी या नहीं, अभी यह तय नहीं है। निजी स्कूलों की मनमानी से परेशान अभिभावकों से मिलने पर शिक्षा मंत्री ने उन्हें भरोसा दिलाया कि मार्च तक जो है सरकार निजी स्कूलों पर अंकुश लगाने के लिए उचित कानून बनाएगी। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। अभिभावकों को अन्य शुल्क नहीं वसूलने का मंत्री ने दिया भरोसा भरोसा। निजी स्कूलों की मनमानी पर अंकुश लगेगा अंकुश, सरकार बनाएगी एक उचित कानून। सभी फंड समेत लेनी कर दी थी वार्षिक फीस फीस। चलिए दोस्तों, तो ये कुछ यहाँ पे स्कूल से रिलेटेड अपडेट थी। चलिए नेक्स्ट अपडेट अभी देख लेते हैं। ये रही सूबे के स्कूलों में मल्टी टास्क वर्कर भर्ती के लिए नियमों में संशोधन। दोस्तों जो पहले नियम थे उनमें थोड़ा सा संशोधन यहाँ पे किया गया है। तो घर से दूरी के हिसाब से मिलेंगे नंबर, प्रदेश भर में भरे जाने हैं सात हज़ार आठ सौ बावन पद। तो part time multi task worker की भर्ती के लिए स्कूल से घर की दूरी का सर्टिफिकेट लाना होगा। पहले प्रमाण पत्र की शर्त नहीं थी। इसके लिए अभ्यर्थी को ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायत सचिव और शहरी क्षेत्रों में कार्यकारी अधिकारी से प्रमाण पत्र जारी करेंगे। प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने जो है भर्ती प्रक्रिया के नियमों में संशोधन किया है। इस भर्ती में स्कूल से घर की दूरी के हिसाब से दो से दस नंबर मिलेंगे। हिमाचल के सरकारी स्कूलों में लगाए जाएंगे सात हज़ार आठ सौ बावन part time multi task worker जो है ये नियुक्त किए जाएंगे सरकारी स्कूलों में। तो आगे देखते हैं। तो अभ्यर्थियों को खंड प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी बीईओ के पास जो है सादे कागज़ पर आवेदन करना होगा। स्कूल को खोलना और बंद करना, परिसर के और कक्षाओं में सफाई करना, पीने के पानी का इंतजाम करना और स्कूल की डाक को अन्य विभागों में पहुंचाना आदि इनका काम होगा। तो ये देख लो आप दोस्तों, पहले भी ये शायद आई थी। और पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये का मिलेगा वेतन, तीस अंकों के आधार पर किया जाना है चयन। तो ये दोस्तों कुछ अपडेट है यहाँ पे, देख सकते हो, पूरा पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो यहाँ पे, ठीक है। चलिए ये रही दोस्तों नेक्स्ट अपडेट। तो एग्जीक्यूटिव और मैनेजर के पदों पर अवसर national high speed rail corporation limited N H S R C L में ये वैकेंसीज हैं। सीनियर एग्जीक्यूटिव, सिविल, इलेक्ट्रिकल इत्यादि एवं assistant manager general. Total vacancies हैं इकसठ यानी कि सिक्सटी वन। आयु सीमा बीस से पैंतीस। अपनी पोस्ट के हिसाब से अलग अलग होगी शायद दोस्तों। ये कहाँ से अप्लाई करना है, W W W dot N H R N H S R C L dot in, ठीक है। और वेतन भी आप देख सकते हो चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार और पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार रुपये तक वेतन यहाँ पर बताया गया है। ऑनलाइन लास्ट डेट कब है, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले जो है आपको ऑनलाइन आवेदन इसके लिए कर लेना है। एक जनवरी को जो है एडवर्टीजमेंट ख़त्म हो जाएगी और इसके बाद आपका फॉर्म नहीं फिल होगा फिर, तो एक जनवरी से पहले पहले आपको ये फॉर्म फिल कर लेना अगर आप करना चाहते हो तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। एक सौ बारह केंद्रों पर हज़ारों ने दिया टैट और टीजीटी नॉन मेडिकल परीक्षा। मंगलवार को स्कूल शिक्षा बोर्ड ने एक सौ बारह परीक्षा केंद्रों पर टीजीटी नॉन मेडिकल और भाषा अध्यापक के लिए अध्यापक पात्रता परीक्षा करवाई। तो निजी टीजीटी नॉन मेडिकल के लिए छः हज़ार सात सौ सत्तावन अभ्यर्थियों और भाषा अध्यापक के लिए चार हज़ार तीन सौ दो अभ्यर्थियों को रोल नंबर जारी किए गए थे। तो ये दोस्तों एक इम्पोर्टेंट अपडेट है यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। ये रही एम फिल और एम एड की प्रवेश परीक्षा करवाएं, जल्द करवाएं। तो एचपीयू में डीएस को ज्ञापन सौंपते एसएफआई कार्यकर्ता। तो इन्होंने यहाँ पे एसएफआई ने जो है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय इकाई ने एमफिल और एलएलएम, एलएलएम और एमएड की प्रवेश परीक्षा यानी कि ENTRANCE EXAM करवाने की मांग की है। इस मांग को लेकर मंगलवार को, मंगलवार को इकाई के प्रतिनिधिमंडल ने डीएस से मुलाकात की और प्रवेश परीक्षा जल्द करवाने का आग्रह किया है। तो ये कुछ यहाँ पे कहा गया है दोस्तों। और अब तक M Phil, L L M, M Ed की प्रवेश परीक्षा की तिथि घोषित नहीं की है। तो ये यहाँ पे कहा गया है कि अभी तक कुछ भी इन्होंने नहीं जारी किया है। और इन्होंने कहा कि इन्होंने जो है इसी सप्ताह एल एल एम और एम फिल और एम एड की प्रवेश परीक्षा की तिथि की अधिसूचना जारी करने का आश्वासन दिया है। कहा कि अधिसूचना अगर जल्द जारी नहीं हुई तो एस एफ आई आंदोलन छेड़ देगी। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। अभी ये रही एच पी यू ने किया बी एस सी और एम एस सी नर्सिंग का सीट आवंटन। दोस्तों कल भी मैं ये स्पेशल वीडियो बना चुका हूँ इसके ऊपर, तो अगर आपने नहीं देखी है तो वो आप चेकआउट इसके लिए कर सकते हो। थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ दोस्तों कि एच पी यू मैंने जो है बी एस सी एम एस सी के लिए कॉलेज काउंसलिंग हुई थी फर्स्ट राउंड की, तो उसका रिजल्ट आ चुका है। और आपको जो है जिन्होंने भी काउंसलिंग में भाग लिया था उन सभी का रिजल्ट आ चुका है और उनको जो है कॉलेज भी अलॉट कर दिया जाया गया है। तो कल मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो चेक कर लेना। और इसके अलावा बी एस सी नर्सिंग की भरी सिर्फ सात सौ पचास सीटें। एच पी यू ने घोषित किया बी बी एम एस चौथे वर्ष का परिणाम। दोस्तों इसके साथ ही एच पी यू ने जो है बी एम एस फोर्थ ईयर का रिज़ल्ट भी घोषित कर दिया है। तो वो भी अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो वो भी आप वीडियो जो है चेक कर सकते हो, कल ही मैंने वो वीडियो अपलोड कर दी है। तो दोस्तों ये थी आज की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.